हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं? I hope अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आपके लिए एक वीडियो मैं और लेकर के आया हूँ। <clears throat> जैसा कि मैं आपको बता दूँ तो फ्रेंड फटाफट मैं आपको बताता हूँ। एक सैमसंग का है ए सेवन मॉडल है फ्रेंड, मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये सैमसंग का, अगर मैं आपको यहाँ पे इसका मॉडल दिखा सकूँ तो थोड़ा सा आपको दिखाई दे रहा होगा। सैमसंग का ए सात सौ, मैं इधर देख लेता हूँ, इधर भी नहीं दिख रहा मुझे। तो ए सेवन मॉडल है फ्रेंड्स, मैं आपको जैसा कि दिखा दूँ, ए सेवन सैमसंग का ए सेवन ये मॉडल है, जो कि ये एफ आर पी पे है फ्रेंड। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ये सेट एफ आर पी पे है। तो आज मैं आज कुछ नया लेकर के आया हूँ, तो मैं इसको आज एफ आर पी बाईपास करके दिखाऊँगा। जैसा कि मैं अब धीरे धीरे बाईपास की वीडियोस भी आपके लिए बना रहा हूँ। तो नेक्स्ट करेंगे, ओके करेंगे और देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट का बटन नहीं आ रहा है, मतलब ये फ्रेंड एफ आर पी पे है और ए सेवन सैमसंग का ए सेवन। तो फ्रेंड इसको हम बहुत ईजिली तरीके से करने वाले हैं। तो यहाँ पे इसका थोड़ा सा लाइट का वो है, नहीं तो आपको प्रॉपर मॉडल ही दिखा देता, हालांकि ए सेवन ही है फ्रेंड्स जी। तो इसके हम एफ आर पी बाईपास करेंगे। तो चलिए आप वीडियो को लास्ट तक देखेंगे, और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे नए अपडेट्स आपको तुरंत मिले। तो चलिए हम आगे देखते हैं आपको क्या क्या करना है स्टेप बाय स्टेप। फ्रेंड्स सबसे बड़ा मैटर ये रखता है कि मैं आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहले सबसे बड़ा मैटर ये है कि फ्रेंड इसमें आपका जो होता है, आपका सीम मेथड फेल है, सीम मेथड में टाइम वेस्ट हो रहा है, सीम मेथड काम नहीं कर रहा है फ्रेंड। तो मैं आपको यही बताना चाहूँगा, सबसे पहले इसको हमें यूट्यूब पे ले जाना है। तो सबसे पहला प्रोसेस है इसका यूट्यूब पे ले जाना। तो मैं इसको एक ऐप के माध्यम से चुटकी में फ्रेंड्स, जैसा हमारा Software सिखाया जाता है, चुटकी में मैं इसको उस पर ले जाऊंगा, यूट्यूब पे ले जाऊंगा। तो चलिए सबसे पहला मैं यूट्यूब पे ले जाऊंगा, और जैसे ही यूट्यूब हमारा खुल जाता है वैसे ही फटाक से सारा काम करके दिखाएंगे। तो चलिए हमारा टूल ओपन हो चुका है। अब हम फ़ोन को कनेक्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। फ़ोन को सिंपली आपको कनेक्ट कर देना है। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे भी अभी आपको शो होगा कि हमारा सैमसंग का ए सेवन कनेक्ट हो चुका है फ़ोन। अब उसके बाद हमें फ्रेंड्स करना क्या है, कुछ भी नहीं करना। ये देखिए गैलेक्सी ए सेवन फ्रेंड्स दो हज़ार अठारह, आप देख सकते हैं गैलेक्सी ए सेवन हमारा यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है। और उसके बाद सिंपली हमें एफ आर पी बाईपास पे क्लिक करना है, ओके करना है, और पोर्ट हमारा बना चुका है। और ये देखिए हमारा फ़ोन कनेक्ट हो चुका है। अब फ्रेंड्स सिंपली, और ये हमारा बहुत ईजिली तरीके से काम हो जाएगा। यहाँ पे वेरीफाई का ऑप्शन आ गया, ये हट जाता है इसलिए मैंने वेरीफाई कर दिया है। उसके बाद डायरेक्ट हमारा ये क्रोम खुल चुका है। तो मैं ये डाटा केबल लगा ही हुआ है, उसके बाद का आगे का प्रोसेस मैं आपको यहाँ पे दिखाऊंगा फ्रेंड्स।
तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं वही डाटा केबल लगा हुआ है। ये हमारा जैसे ही FRP bypass हो गया तो ये डायरेक्ट आपका क्रोम खोल दिया और यहाँ पे आप देख सकते हैं और ये डायरेक्ट हमारा यूट्यूब यहाँ पे ओपन हो चुका है। तो डायरेक्ट अब हमें सिंपली हमारा ये क्रोम खुल चुका है। अब हम इसको बाईपास करेंगे और आपको पूरा प्रोसेस यहाँ पे बाईपास का दिखाने वाले हैं। तो फाइनली फ्रेंड्स चलिए अब इसको हम बाईपास करेंगे। तो आपको गूगल में जाना है और गूगल में लिखना है, यहाँ पे फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं आपको लिखना है F R P F R. सबसे पहले तो इसे इंग्लिश कर लेते हैं फ्रेंड्स, और ये इंग्लिश कैसे होगा, इंग्लिश हो गया, F R P F I L E without space आपको लिखना है, एफ आर पी फाइल लिखना है फ्रेंड, बिना स्पेस के आपको एफ आर पी फाइल लिखना है और इंटर कर देना है। तो जैसे आप इंटर कर देंगे, आप पहले वाले साइड में आपको जाना है, F R P dot com A P K में आपको जाना है। तो फ्रेंड आप जैसे ही जाएंगे तो आपको यहाँ पे आप देख सकते हैं, आ, मैं यहाँ पे देख लूँ डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, हाँ डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है फ्रेंड्स। अब आपको यहाँ पे सबसे पहला ए पी के जो डाउनलोड करना है, आपको डाउनलोड करना है बाईपास एफ आर पी 1.0। सबसे पहला ए पी के आपको ये डाउनलोड करना है, इसको कंटिन्यू कर देना है, अब अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे ऐड को कट कर सकते हैं आप, डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे, ऐड को फिर से एक बार मैं कट कर दूँगा और यहाँ पे कट और ये ओके कर दूँगा, ये एक बार कट कर दूँगा और जाऊँगा डाउनलोड में, देखूँगा हमारा एक ए पी के, तो हमारा एक तो डाउनलोड हो चुका है फ्रेंड्स हमारा ये। और साइड में हमारा ये चैनल है Smart telecom, आप इसे जाइए और इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब, पहली बात तो सब्सक्राइब कर दीजिए, उसके बाद फ्रेंड्स आपको अच्छा लगे तो बाकी आपकी मर्ज़ी। तो चलिए अब उसके बाद फिर से हम बैक जाएंगे और दूसरा ए पी के आपको डाउनलोड करना है फ्रेंड्स। आप यहाँ पे देख सकते हैं गूगल अकाउंट मैनेजर 8 9 10, अब ये android वर्जन होता है, आप इसको भी एक डाउनलोड कर लेंगे, ओके कर देंगे। और ये वीडियो आपको अगर अच्छी लगेगी, मैं समझाने की अगर आपको पूरी कोशिश करूँगा तो अच्छा लगे तो प्लीज़ और लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें फ्रेंड। तो ये बहुत ही ईजिली तरीके से हमारा एफ आर पी bypass हो जाएगा फ्रेंड। अब सबसे पहले हमें दोनों ए पी के को चला लेना है, सोर्सेज सेटिंग में जाना है, इसको अलाउ कर देना है, इसके बाद बैक और इसके बाद इंस्टॉल कर देना है। तो आई होप ये वीडियो आपको मैं एफ आर पी bypass मैं ये खुद कर रहा हूँ फ्रेंड्स, मैं अब एफ आर पी bypass यहाँ पे खुद कर रहा हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, फिर इसके बाद आपको इसको रन करना है, इंस्टॉल करना है। अगर ये ट्रिक आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आई होप ये हमारा मतलब हंड्रेड परसेंट मैं सफल, बहुत ही कम टाइम में हंड्रेड परसेंट मैं पहुँच चुका हूँ एफ आर पी bypass के ट्रिक में। अब यहाँ पे जो थ्री डॉट दिख रहा है फ्रेंड्स, आपको ये थ्री डॉट पे जाना है। ये थ्री डॉट पे जाने के बाद ब्राउजिंग, सबसे मेन मैटर होता है फ्रेंड्स इसका यूट्यूब लाना। सबसे मेन मैटर होता है इसका यूट्यूब लाना। यूट्यूब लोग नहीं ला पाते हैं, इसलिए उसमें सारी दिक्कतें आती हैं, बहुत सारी दिक्कतें होती है यूट्यूब ना लाने की वजह से। अब इसमें हमें अपना गूगल का साइनअप कर लेना है, कोई भी एक जीमेल डाल देना है। तो यहाँ पे मैं एक से एक बीस सेकंड के लिए थोड़ा सा पोस्ट करूँगा और आपको यहाँ पे लाइव ही करके दिखाऊंगा। बस यहाँ पे अपना बस मैं अपना जीमेल आईडी डाल देता हूँ, उसके बाद में फटाक से फ्रेंड्स करता हूँ। फ्रेंड्स हमने यहाँ पे आईडी और पासवर्ड को डाल दिया है। अभी नेक्स्ट करेंगे और बस नेक्स्ट करना है फ्रेंड्स, और ये थोड़ा सा एक मिनट लगेगा और ये हो चुका है। अब आपको कुछ भी नहीं करना है फ्रेंड्स। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगेगी तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को Smart telecom, जो कि बहुत सारे Software और हार्डवेयर के वीडियो डले हैं, अब सिंपली आपको फ़ोन को फ्रेंड रिस्टार्ट करना है। ये देखिए, और यहाँ पे रिस्टार्ट करेंगे, रिस्टार्ट करेंगे। सिंपल ही आपको फ्रेंड क्या करना है, अब आपको ये जो चैनल देख रहे हैं यहाँ पे आपको बहुत सारा हार्डवेयर और Software का वीडियो मिलेगा, सारे ट्रिक मिलेंगी आपको। तो ये देख सकते हैं सैम गैलेक्सी हमारा जिस ए सेवन है, मैं आपके सामने लाइव भी कर रहा हूँ फ्रेंड्स। अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा हो सकेगा तो Subscribe कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए हमारे इस चैनल को, Smart telecom चैनल को। जितना आप सपोर्ट करेंगे उतना मुझे बहुत अच्छा लगेगा और उतने ही मैं आपके लिए वीडियो लेकर के आता रहूँगा फ्रेंड्स। तो Samsung A7 मैं आपके सामने लाइव कर रहा हूँ और FRP bypass. अब मैं ऐसे ही <clears throat> हर एक के बाईपास के वीडियो ले करके आता रहूँगा फ्रेंड्स। इसका जो मेन मैटर था आपका यूट्यूब, तो आप यूट्यूब जो भी सोर्सेज से आप अगर पहुँच जाते हैं तो आपको बहुत ही कम समय में आप यहाँ पे काम को कर सकते हैं। एग्री करेंगे। अगर आप यूट्यूब तक पहुँच जाते हैं फ्रेंड्स तो आप बहुत कम समय में काम FRP bypass कर सकते हैं। अब उसके बाद देखिए हमारा गूगल साइन इन है और हम इसको नेक्स्ट करेंगे और थोड़ा सा टाइम लगेगा, नेक्स्ट करेंगे और आई होप आपको बहुत अच्छा लगेगा फ्रेंड्स। अगर अच्छा लगेगा तो प्लीज़ लाइक, मैं इतना बोल रहा हूँ क्योंकि आप हमारे चैनल को जितना हो सके उतना प्यार दें। और ये ट्रिक आपको अच्छा लगा तो कमेंट करके पर ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको ये ट्रिक कैसा लगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ कमेंट करिएगा और लाइक करिएगा फ्रेंड्स। अगर आपको नहीं लगा तो भी बताइएगा कि मैं आ, सुधारने की पूरी कोशिश करूँगा फ्रेंड्स। बट अगर आपको अच्छा लगेगा तो प्लीज़ हो सकेगा जितना हो सकेगा आप उसे लाइक और Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो आई होप मैं आपके सामने ये लाइव ही करके दिखा रहा हूँ फ्रेंड्स, आप यहाँ पे देख सकते हैं। और बाकी सारी चीज़ें अगर आपको अच्छी लगी तो फिर से मैं एक बार रिमाइंड कर रहा हूँ कि इस चैनल को जितना हो सके उतना Subscribe कीजिए फ्रेंड्स, और जितना हो सके ये वीडियो को शेयर कीजिए जिससे टेक्नीशियंस को काफ़ी हेल्प मिले। तो ये थोड़ा सा टाइम मोमेंट ले रहा है और फिनिश हो जाता है तो मैं आपको ओपन करके फटाक से यहाँ पे दिखा देता हूँ। स्किप स्किप एनीवेज फिनिश।
फिनिश आ गया तो आई होप ये तो जॉब डन हो ही चुका है फ्रेंड्स, बट फिर भी आपको दिखाने के लिए मैं प्रॉपर यहाँ पे करके यहाँ पे दिखा रहा हूँ। कंटिन्यू स्किप, ये थोड़ा सा सैमसंग का प्रोसेस तो लेता ही है, बट फिर भी, और इसे इंस्टॉल तो नहीं करेंगे, ठीक है, फिनिश कर देते हैं। तो ये हमारा जॉब डन हो चुका है, F R P bypass hundred and ten percent हो चुका है फ्रेंड। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना जरूर बिल्कुल ही ना भूलें। तो फाइनली हमारा ये एफ आर पी बाईपास बहुत ही कम मिनट के अंदर ही हमारा बहुत ही ईजी वे में हमारी F R P job done हो चुकी है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। Thank you so much.
Peter Pan, that's what they call me. I promise that you'll never be lonely. Peter.